इस वीडियो में हम Bollywood की सनसनी Sara Ali Khan के रिश्तों और उनके एक्टर्स के साथ संबंधों के पीछे का सच आपको बताएंगे। कैसे Sara Ali Khan कपड़ों की तरह अपना बॉयफ्रेंड बदलती रहती है। एक्ट्रेस Sara Ali Khan ने अपनी कमाल की एक्टिंग से न सिर्फ बॉक्स ऑफिस पर बल्कि फैंस के दिलों दिमाग में भी खूब धमाल मचाया है। जी दरअसल सारा एक ऐसी एक्ट्रेस हैं जो एक्टिंग के साथ साथ अपने फैशन, स्टाइल और पर्सनल लाइफ को लेकर हमेशा सुर्खियों में बनी रहती हैं। Sara Ali Khan फिलहाल कथित तौर पर सिंगल हैं, हालांकि उनका नाम समय समय पर कई सितारों के साथ जुड़ता रहता है। तो चलिए जानते हैं Sara Ali Khan के सभी अफेयर्स के बारे में। Sara Ali Khan का पहला अफेयर्स Ishaan Khattar के साथ हुआ। कहा जाता है कि Sara Ali Khan कभी शाहिद कपूर के भाई Ishaan Khattar को डेट कर रही थीं। वह कॉफी विद करण शो में Ishaan Khattar का जिक्र कर रही थीं, जब उन्होंने कहा कि मैंने दो फिल्म भाइयों में से एक को डेट किया है। Sara Ali Khan और Ishaan Khattar एक दूसरे के साथ समय बिताते नजर आए। Sara Ali Khan का दूसरा अफेयर्स Veer Paharia के साथ हुआ। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्ट्रेस Sara Ali Khan भी एक राजनेता के पोते को डेट कर चुकी हैं। दरअसल वह सुशील कुमार शिंदे के पोते Veer Paharia थे। उन्होंने अपनी तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर शेयर की हैं। लेकिन ब्रेकअप के बाद एक्ट्रेस Sara Ali Khan ने उन तस्वीरों को भी डिलीट कर दिया। Sara Ali Khan का तीसरा अफेयर्स Kartik Aaryan के साथ हुआ। Sara Ali Khan और Kartik Aaryan Bollywood में सबसे पसंदीदा और चर्चित जोड़ी में से एक हैं। कई मीडिया रिपोर्ट्स ने दावा किया है कि Bollywood एक्ट्रेस Sara Ali Khan का Kartik Aaryan पर क्रश था और वे एक दूसरे को डेट कर रहे थे, लेकिन ये रिश्ता ज्यादा दिन नहीं चला। लव आजकल दो की रिलीज के बाद दोनों अलग हो गए। Sara Ali Khan का चौथा अफेयर्स हर्षवर्धन कपूर के साथ हुआ। हर्षवर्धन कपूर और Sara Ali Khan के डेटिंग की खबरें भी किसी से छिपी नहीं हैं। सोशल मीडिया पर हर्षवर्धन कपूर और Sara Ali Khan की तस्वीरों ने कई बार फैंस का ध्यान खींचा है, लेकिन दोनों के बीच ब्रेकअप की वजह क्या थी ये अभी पता नहीं चल पाया है। तो दोस्तों, आपको Sara Ali Khan के बारे में जानकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही Bollywood इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।